Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपके साथ में शेयर करने जा रहे हैं बिल्कुल market style momos की रेसिपी। momos की इस रेसिपी को बनाना बहुत आसान है और इस momos का टेस्ट बिल्कुल मार्केट जैसा होगा, या यूं कहें आप कि मार्केट से भी कई गुना ज्यादा टेस्टी होगा। इसके साथ ही साथ हम आपके साथ में फ्राइड momos की रेसिपी भी शेयर करेंगे। चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी लोगों से सविनम्र निवेदन है कि प्लीज़ अगर आपको हमारी रेसिपीज पसंद आती हो, वीडियो अच्छा लगता हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपीज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। साथ ही लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। momos बनाने के लिए हमने यहाँ पर थोड़ी सी वेजिटेबल्स ली हैं, जिसमें हमने लिया है चॉप्ड पत्ता गोभी, साथ ही हमने लिया है शिमला मिर्च जिसे भी हमने छोटा छोटा चॉप कर लिया है और ग्रेट की हुई गाजर, और उसके साथ हमने लिया है एक बड़ा प्याज जिसे हमने छोटा छोटा चॉप कर लिया है। वेजिटेबल्स आप अपने पसंद के अनुसार ले सकते हैं, साथ ही इन्हें घटा बढ़ा भी सकते हैं। वेजिटेबल्स को हमने पहले अच्छे से वॉश कर लिया है और उसके बाद ही इन्हें चॉप किया है। और अब हम लेंगे एक कढ़ाई और उस कढ़ाई में हमने थ्री से four tablespoon cooking oil डाल दिया है ताकि ऑयल गर्म हो सके। ऑयल वेजिटेबल के हिसाब से लेंगे। और अब हम इस ऑयल में डालेंगे दस से बारह चॉप्ड लहसुन की कलियां, साथ ही हमने इसमें हरी मिर्च को भी चॉप कर लिया है। हरी मिर्च हम टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे। एक चीज का ध्यान रखिएगा कि momos में लहसुन का फ्लेवर स्ट्रॉन्ग होता है, इसलिए लहसुन थोड़ा ज्यादा लीजिएगा। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो आप लहसुन को स्किप कर सकते हैं, लेकिन फिर momos का टेस्ट बिल्कुल मार्केट जैसा नहीं होगा। साथ ही इसमें हमने लिया है एक छोटा टुकड़ा अदरक का जिसे हमने ग्रेट कर लिया है और अब हम इन्हें भूनेंगे। लेकिन लहसुन को हमें बहुत नहीं भुनना है, सिर्फ एक से दो सेकेंड ही भुनना है। लहसुन को भुनने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे चॉप किया हुआ प्याज। प्याज को भी हम बराबर चलाते हुए भून लेंगे। प्याज को भी हमें बहुत ज्यादा नहीं भुनना है, सिर्फ इतना भुनना है कि प्याज का मॉइस्चर खत्म हो जाए, साथ ही प्याज थोड़ा सा श्रिंक हो जाए। प्याज का कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होना चाहिए। और ये देखिए हमने प्याज को भून लिया है और आपको दिख रहा होगा कि प्याज थोड़ा थोड़ा श्रिंक भी हो गया है। तो बस अब हम इसमें ऐड करेंगे चॉप्ड वेजिटेबल्स। इन वेजिटेबल्स को पकाते समय एक चीज का ध्यान रखिएगा कि फ्लेम को हमें बिल्कुल हाई रखना है। हाई फ्लेम पर ही हमें इन वेजिटेबल्स को पकाना है। और अब हम इन वेजिटेबल्स में ऐड करेंगे थोड़े से सॉस, जिसमें हम लेंगे one tablespoon red chilli sauce, साथ ही इसमें ऐड करेंगे one tablespoon dark soya sauce. अगर आपके पास लाइट सोया सॉस है तो आप उसकी मात्रा थोड़ी बढ़ा सकते हैं। सोया सॉस ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे वन से टू टेबल स्पून मैगी मसाला। और अब हम इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे।
मैगी मसाला को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक ऐड करने के बाद नमक को भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। नमक को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें एक खास इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे, जिससे कि ये momos की स्टफिंग बिल्कुल मार्केट जैसी बनकर तैयार होगी। और वो इंग्रेडिएंट है सोया चंक्स या न्यूट्रीनिगेट का बुरादा। हमने यहाँ पर एक कटोरी सोया चंक्स लिया था, जिसे मिक्सी में डालकर पीस लिया था। आप इसकी जगह पर सोया चंक्स का बुरादा भी ले सकते हैं। सोया चंक्स डालने से ये फायदा होता है कि वेजिटेबल्स में जो पानी या एक्स्ट्रा मॉइस्चर होता है, सोया चंक्स उसे सोक कर लेता है, जिसकी वजह से हमें वेजिटेबल्स को बहुत ज़्यादा पकाना नहीं पड़ता और वेजिटेबल्स का क्रंच बना रहता है। इसलिए सोया चंक्स ज़रूर ऐड कीजिएगा। अगर बाय the way आपके पास सोया चंक्स नहीं है तो आप इसकी जगह पे कॉर्न स्टार्च का भी यूज़ कर सकते हैं। सोया चंक्स को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम वेजिटेबल्स को कम से कम पाँच मिनट और पकाएंगे। साथ ही इसमें एक खास इंग्रेडिएंट हम ऐड करने जा रहे हैं जो मार्केट वाले भैया जी ज़रूर ऐड करते हैं और वो शायद ही आपको किसी ने बताया होगा। बताइए ये क्या है? नहीं समझे? हम बता देते हैं। हमने यहाँ पर इसमें ऐड किया है one and half tablespoon momos की चटनी और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। momos की चटनी को अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने वेजिटेबल्स को पाँच मिनट और पका लिया है। तो देखिए वेजिटेबल्स बनकर तैयार हो गई हैं, साथ ही इनका क्रंच भी बना हुआ है और इसका सारा मॉइस्चर भी खत्म हो गया है। तो बस अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और वेजिटेबल्स को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। फाइनली स्टफिंग बनकर रेडी हो गई है। जब तक स्टफिंग ठंडी हो रही है, चलिए हम momos के लिए डो बना लेते हैं। डो बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो से ढाई कटोरी मैदा लिया है। मैदा लेने के बाद अब हम इस मैदे में थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे और momos के लिए एक सेमी हार्ड डो बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमने momos के लिए सेमी हार्ड डो बनाकर तैयार कर लिया है। तो बस अब हम इसे ढककर रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पर। साथ ही हम इसमें ऊपर से थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे ताकि डो जो है वो सूखे नहीं। 10 से 15 मिनट हो चुके हैं, डो भी अच्छे से सेट हो गया है, स्टफिंग भी ठंडी हो चुकी है। तो चलिए momos बनाना शुरू करते हैं। momos बनाने के लिए हम थोड़ा सा डो कट करके ले लेंगे और उस डो को हम सिलेंडर की तरह थोड़ा सा लंबा करेंगे। डो को लंबा करने के बाद अब हम इसकी छोटी छोटी लोइयां कट कर लेंगे, जितने बड़े हमें momos बनाने हैं। छोटी छोटी लोइयों को कट करने के बाद अब हम एक लोई लेंगे और उस लोई का लड्डू बनाएंगे। लड्डू बनाने के बाद हाथों से प्रेस करके उसका पेड़ा बना लेंगे और उसके बाद इसे हम बेलेंगे। इसे हमें पूड़ी की तरह बेलना है, बस ध्यान रखना है कि हमें इसे बहुत पतला बेलना है। बेलने से पहले हम इसमें थोड़ा सा मैदा डस्ट कर लेंगे या मैदे में इसे कोट कर लेंगे ताकि इसे बेलना आसान हो जाए। ये देखिए हमने लोई को पूड़ी की तरह बेल लिया है और देखिए कितना पतला बेला है। पूड़ी बेलने के बाद अब हम इस पूड़ी के चारों तरफ पानी लगा देंगे। पानी लगाने के बाद अब हम इसके बीच में रखेंगे स्टफिंग। स्टफिंग हम लोई के या पूड़ी के हिसाब से रखेंगे। अगर स्टफिंग बहुत ज़्यादा हो जाएगी तो momos फट सकते हैं। स्टफिंग रखने के बाद अब हम इसे बंद करेंगे। बंद करने में ही सारी ट्रिक है। तो अब हम पूड़ी के एक हिस्से को उठाएंगे और उसके ऊपर हम प्लेट डालेंगे, जैसे कि हम साड़ी में प्लेट डालते हैं, और उन प्लेट को एक के ऊपर एक रखते हुए आपस में चिपकाते जाएंगे। और ऐसे करने से ये पूड़ी धीरे-धीरे अपने आप ही छोटी होती जाएगी और बंद होने लगेगी, जैसा कि आप देख रहे हैं। ये देखिए हमने पूड़ी में अच्छे से प्लेटें डालकर पूड़ी को बंद कर दिया है। और अब हम इस पूड़ी को हल्का सा घुमा देंगे। घुमाते हुए मतलब इनकी प्लेट्स को दबा देंगे ताकि प्लेट्स अच्छे से चिपक जाएं। ये देखिए इस तरीके से। और ये देखिए फाइनली बिल्कुल मार्केट जैसा एक momos बनकर तैयार हो गया। इसी तरह आप सारे momos बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए अब हम बताते हैं दूसरे तरीके का momos, और इसे बनाना और भी आसान है। दूसरी तरह का momos बनाने के लिए हम फिर से एक लोई लेंगे, उसे भी हम लड्डू बनाकर पेड़ा बनाएंगे, उसे मैदे में कोट करेंगे और सेम प्रोसेस उसे भी बेलेंगे। बेलेंगे भी हम उसे बिल्कुल पतला। और ये देखिए हमने दूसरी पूड़ी भी बनाकर तैयार कर ली है और इस पूड़ी पर भी हम किनारे पर पानी लगाएंगे ताकि इसे भी हम बंद कर सकें। पानी लगाने के बाद सेम प्रोसेस इसमें भी हम पूड़ी के हिसाब से स्टफिंग भरेंगे। स्टफिंग भरने के बाद अब हम इसे भी बंद करेंगे। तो बंद करने के लिए हम पूड़ी के एक हिस्से को उठाएंगे और इस पर भी हम छोटी-छोटी प्लेट डालते हुए प्लेट्स को एक के ऊपर एक चिपकाते जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। लेकिन हम इसमें पूरी पूड़ी में प्लेट नहीं डालेंगे, आधी पूड़ी में हम प्लेट डालेंगे और आधी पूड़ी को हम प्लेन रखेंगे। देखिए इस तरीके से हमने प्लेट डालकर एक के ऊपर एक चिपका लिया है। और अब हम इस पूड़ी के बचे हुए हिस्से को इस जो प्लेट हमने बनाई है इसके ऊपर चिपका देंगे इस तरीके से, और इसके किनारों को ऐसे चिपका देंगे। और ये देखिए सबसे आसान ये दूसरे तरीके का momos बनकर तैयार हो गया। बहुत आसान है इसे बनाना। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट momos बनकर तैयार हुआ है। आप चाहें तो इस तरह का momos भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए अब हम बनाते हैं तीसरे तरीके से momos. तीसरे तरीके का momos भी हम सेम प्रोसेस रखेंगे। पूड़ी बनाएंगे, पूड़ी के चारों तरफ पानी लगाएंगे। पानी लगाने के बाद पूड़ी के सेंटर में हम रखेंगे स्टफिंग।
स्टफिंग रखने के बाद अब हम पूड़ी के एक हिस्से को उठाकर दूसरे हिस्से पर रख करके गुजिया जैसे हम बनाते हैं उस तरह हम पूड़ी को आपस में चिपका देंगे। अच्छे से चिपकाने के बाद हम इसे हाथ में उठा लेंगे और उसके बाद इसके एक हिस्से को दूसरे हिस्से के ऊपर रख करके आपस में चिपका देंगे, कुछ इस तरीके से। ये देखिए फाइनली तीसरे तरीके का momos बनकर तैयार हो गया और इस momos को बनाना पहले और दूसरे वाले momos से ज़्यादा आसान है, बिल्कुल परफेक्ट बना है। तो आप चाहें इस तरीके का भी momos बना सकते हैं। तो चलिए अब हम चौथे तरीके से momos बनाते हैं। इस तरीके का momos बनाने के लिए हम फिर से सेम प्रोसेस करेंगे। पूड़ी बनाएंगे, किनारों पर पानी लगाएंगे, बीच में स्टफिंग रखेंगे और अब हम इसे बंद करेंगे। तो बंद करने के लिए पूड़ी के किनारों के बीच वाले हिस्से को आपस में चिपका देंगे कुछ इस तरीके से। चिपकाने के बाद अब हम पूड़ी के एक हिस्से को फिर से उठा करके उसके सेंटर पर चिपका देंगे, जिस जगह पर हमने पूड़ी के बीच वाले हिस्से को चिपकाया था। ये देखिए इस तरीके से। आप चाहें तो इस हिस्से को आपस में ऐसे चिपका सकते हैं। ये आपका चौथे तरीके का momos बन जाएगा। लेकिन हम इस हिस्से को लंबा ना चिपका कर इसे भी बीच में चिपका देंगे। कहने का मतलब ये है कि पूड़ी के किनारों के बीच वाले हिस्से को उठाकर हमें आपस में चिपकाना है। और ये देखिए चौथे तरीके का momos बनकर तैयार हो गया। तो आप जिस तरीके का momos आपको सबसे आसान लगे आप उस तरीके से momos बना सकते हैं। और इसी तरह हम सारे momos बनाकर तैयार कर लेंगे। और ये देखिए हमने सभी momos बनाकर तैयार कर लिए हैं। चलिए अब हम इन्हें पकाते हैं। पकाने के लिए हमने पहले से ही स्टीमर तैयार कर लिया है। स्टीमर तैयार करने के लिए हमने यहाँ पर एक भगोना लिया है जिसमें हमने पानी डाल दिया था बॉयल होने के लिए। उसके ऊपर एक जाली वाली थाली रख दी है और थाली को हमने किसी लिड या प्लेट से ढक दिया है ताकि स्टीम बाहर ना निकले। और ये देखिए फाइनली स्टीमर तैयार हो गया। और ये देखिए आपको दिख रहा होगा कि जाली वाली थाली से स्टीम कितनी तेजी से बाहर आ रही है। लिड को हटाने के बाद अब हम इस जाली वाली थाली पर पहले अच्छे से ऑयल लगा देंगे। हमने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल का यूज किया है, आप जो कुकिंग ऑयल लेते हो आप वो लगा सकते हैं। ऑयल लगाने से momos थाली पर चिपकेंगे नहीं। और अब हम इस थाली पर जो हमने momos बनाकर रेडी किए हैं उन्हें रख देंगे। momos को हम आपस में चिपका कर नहीं रखेंगे बल्कि थोड़ी-थोड़ी दूरी पर रखेंगे ताकि स्टीम momos में इक्वली पहुंच सके, जिसकी वजह से momos इक्वली कुक हो जाएंगे। एक बार में जितने momos थाली पर आएंगे उतने ही हम रखेंगे। momos को जाली वाली थाली पर रखने के बाद अब हम इसे किसी लिड से ढक देंगे और इसे हमें तब तक पकाना है ताकि momos का कलर चेंज नहीं हो जाता, यानी momos ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाते। और ये देखिए पाँच से दस मिनट हो चुके हैं। चलिए हम चेक कर लेते हैं momos को और आपको दिख रहा होगा कि momos का कलर चेंज हो गया है, यानी momos आपको ट्रांसपेरेंट दिख रहे होंगे। चलिए हम आपको एक दिखा देते हैं। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट momos बनकर तैयार हुए हैं, बिल्कुल मार्केट के जैसे। एक भी momos ना टूटा है ना फटा है और बिल्कुल परफेक्ट दिख रहा है, जैसे कि आप मार्केट से momos लेते हैं। बस अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इन momos को एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह हम सभी momos बनाकर तैयार कर लेंगे। और ये देखिए फाइनली momos बनकर तैयार हो गए। दिख रहा है ना, बिल्कुल मार्केट जैसे। और इन्हें हमने सर्व किया है momos की चटनी के साथ, जिसकी रेसिपी हम आपके साथ शेयर कर चुके हैं, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप वहां से देख सकते हैं। बिल्कुल परफेक्ट मार्केट जैसी चटनी और परफेक्ट मार्केट जैसे momos बनकर तैयार हुए हैं। ट्राई ज़रूर कीजिएगा। चलिए अब हम आपको फ्राई momos बताते हैं। फ्राई momos के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सेम प्रोसेस है। पहले आपको momos बनाकर रेडी कर लेना है और उसके बाद जब momos अच्छे से ठंडे हो जाएंगे तब हम एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में कुकिंग ऑयल डाल देंगे और जब ऑयल मीडियम हॉट गर्म हो जाएगा तब हम इसमें स्टीम किए हुए momos को फ्राई कर लेंगे। ध्यान रखिएगा, जब momos बिल्कुल ठंडे हो जाएंगे तभी हम इन्हें फ्राई करेंगे। इन momos को उलटते पलटते हुए लाइट ब्राउन होने तक पका लेंगे। ये देखिए momos हल्के लाइट ब्राउन हो गए हैं, तो बस अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप चाहे तो इन फ्राइड momos को थोड़ा सा डार्क और कर सकते हैं। और ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट फ्राइड momos बनकर तैयार हो गए। तो आप जिस तरीके से momos बनाना चाहें आप उस तरीके से momos बना सकते हैं। और आप देख रहे होंगे कि एक भी momos ऑयल में बिल्कुल भी नहीं फटा है। और ये देखिए फाइनली फ्राइड momos भी बनकर तैयार हो गए हैं और इन्हें भी हमने सर्व किया है momos की चटनी के साथ। बिल्कुल परफेक्ट फ्राइड momos बनकर तैयार हो गए। एक बार इन्हें ट्राई ज़रूर कीजिएगा। चलिए अब हम आपको स्टीम वाला एक momos तोड़कर भी दिखा देते हैं कि ये momos आप देख सकते हैं अंदर से भी बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है, परफेक्ट कलर, परफेक्ट टेस्ट के साथ में। आपको हमारी ये स्टीम momos और फ्राइड momos की रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस momos की रेसिपी को अपने घर पर ट्राई ज़रूर कीजिएगा।